तो अगर आप MS World के रेगलर यूजर हैं तो आप सभी Select Option जरू यूज करते होंगे तो आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं कुछ मज़दार Shortcut की Select Option के लिए जिसको यूज करके आप अपना बहुत सारा टाइम सेव कर सकते हैं जब आप Select Option को यूज करेंगे तो आपके बढ़ने से पहले के चैनल सब्सक्राइब ने को सब्सक्राइब कर लिजएगा तो आज ये वीडियो चुरू करते हैं तो जैसे कि देख रहे हैं ये हमारे सामने एक पारग्राफ है ठीक है अगर स्भुझ आपको इसे एक word यूजू सेलेक्ट करना हो, तो उसके लिए हमें यहां पर करसा लना होगा और ड्रेक्ट करना होगा यहां जूसका शचार लाकिई ठाड़िए और दो बया खेर करण कर दिजे तो जैसे हम दो बर क्लिक करें, दिखिये, inanitics सेलेक्ट हो आप दो बार हम ने क्लिक किया और अब आविगे फॉरा परी interes टा hearing अगला option दोस्तुम किया जैसे कि माल लिजी देखिए आपके सामने दो अलग-अलग blockchain है할 फाक आप सामने a.c.e.g है एक link में और दूसरी link में क्या है ready f.h अब अगर जनरली हम जब select करते हैं इनको तो यह दोनों select हो जाते हैं ठीक है लेकिन अगर suppose हमको सिर्फ एक की line select करने हैं माल लीज़े B, D, F, H करना है या A, C, E, G करना है तो simply अपना cursor लाइए यहां पर ठीक है Alt को press करे रही है और उसके बाद आराम सी देखिए आराम सी यह line select कर सकते हैं अब यह select हो गया इसको आप Ctrl-C से copy कर लीज़े और जहां मर्जी आप वहां पर paste कर सकते हैं ठीक है पहले इसेट करना है तो आप कुछ ने करना शिफ्ट के साथ End प्रेस कर दीज़े और आप देख रहा है कि आपका E or A line लाइन लाश्ट टक select होगई अब अगर यहां पर यह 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 अपर आपका cursor है तो अगर आप U तक Select करना चाहते है तो क्या करना होगा फिर Shift के सा साथ होम प्रेस कर दीजे तो यह पोई लेंच सेलेट हो कि दूस्तों यह कुछ शॉटकट कीज है वैसा थे बहुत छुटी सी चीज है लेकिर अगर आप इसको रेगलर यूस मिलाएंगे तो अपना बहुत सारा टाइम आप सेव कर सकते हैं